गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं what is str split and what is simply आपका जो chunk split होता है उसके बारे में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं PHP के अंदर ये, और आप लोगों को ये चीज़ें सीखनी चाहिए। ये छोटे छोटे function है ना, आगे आप जब भी प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो डेफिनेटली ये काम में आने वाले हैं। और मैं आगे काफ़ी प्रोजेक्ट्स PHP पे लेके आने वाला हूँ, तो यार ये function डेफिनेटली वहाँ पे काम में आने वाले हैं, ठीक है। हम लोग यहाँ पे बनाएंगे चैट एप्लीकेशन, हम लोग एक वेबसाइट का बैक एंड लिख रहे होंगे, हम यहाँ पे काफ़ी चीज़ें और बना रहे होंगे। बट सिंपली ये है कि आप लोगों को सबसे पहले function को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं करूँगा क्या, बिना टाइम वेस्ट के विजुअल स्टूडियो कोड को यहाँ पे ओपन करूँगा, यहाँ पे आके और एक नई फाइल बनाऊँगा 252.php नाम से, ठीक है। तो मैं बिल्कुल फ्रेशली एक नई फाइल क्रिएट करता हूँ, ओके। और यहाँ पे सिंपली मैंने फाइल को क्रिएट किया। मैं यहाँ पे PHP open and PHP close यहाँ पे टाइप कर देता हूँ इस तरीके से। और मैं करूँगा क्या, मैं सिंपली कुछ ऐसा करूँगा कि आप लोग करें कि आप लोग सिंपली लिखें यहाँ पे what is str split। सबसे पहले बात करते हैं कि जो str split होता है वो क्या होता है, इसका यूज कैसे किया जाएगा, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखो यार, जो हमारा str split होता है ना, यहाँ पे मैं सिंपली पास कर देता हूँ str underscore split इस तरीके से। इसमें बेसिकली क्या होता है ना, सबसे पहले आप लोग पास करते हो एज ए आर्ग्यूमेंट स्ट्रिंग को, ठीक है, STRING string पास करते हो। और फिर आप लोग सिंपली उसमें क्या पास करते हो, आप लोग उसकी लेंथ पास करते हो। आप लोग डायरेक्टली उसमें इस तरीके से लेंथ पास कर सकते हो। तो हमने सिंपली किया क्या, यहाँ पे इसका syntax देखा है सिंपली, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग सबसे पहले काम करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, क्या करता है, रिटर्न करता है एक एरे। अब यार आप लोग बोलोगे कि जो एक्सप्लोड वाला function हमने देखा था पिछले वाले वीडियो के अंदर, वो भी तो यही करता है, कोई स्ट्रिंग को एरे के अंदर ही तो रिटर्न कन्वर्जन करता है, बेसिकली कन्वर्ट करता है, लेकिन उसके अंदर एक सेपरेटर देना ज़रूरी है, ठीक है। इसके अंदर कोई एक सेपरेटर देना ज़रूरी नहीं है, इसमें आप डायरेक्टली पास करते हो स्ट्रिंग और उसकी लेंथ, बस बात ख़त्म है, ठीक है। देखते हैं, सबसे पहले एक स्ट्रिंग बनाते हैं। मैं यहाँ पे ch name नाम से एक variable ले रहा हूँ, इसमें मैं excellent code with AJ नाम से सिंपली मैं एक स्ट्रिंग बना रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। और अभी के लिए मैं करूँगा क्या, एक $res नाम से variable लूँगा इस तरीके से, और इसमें मैं लिखूँगा str underscore split इस तरीके से। आप लोग syntax के मुताबिक चलें, आप लोग यहाँ पे सिंपली पास करें ch name, और ch name मैंने सिंपली यहाँ पे पास किया। मैं सिंपली यहाँ पे echo कर सकता हूँ और मैं यहाँ पे प्री टैग लगा सकता हूँ, ठीक है। और डायरेक्टली मैं प्रिंट are कर सकता हूँ, इसके अंदर मैं सिंपली $res को प्रिंट कर सकता हूँ, ठीक है। इसी के साथ साथ हम लोग करते क्या है, इसी के साथ साथ हम लोग echo कर देते हैं और यहाँ पे जो भी मेरा $ch name है, और यहाँ पे सिंपली मैं br tag पास कर देता हूँ इस तरीके से। तो मेरा एक स्ट्रिंग भी प्रिंट होगा और जो कन्वर्ट हुई हैं चीज़ें वो भी मुझे दिखाई देंगी। फाइल को रन करने के लिए हम लोग करेंगे क्या, राइट क्लिक करेंगे इस पर और हम लोग सिंपली कॉपी पाथ पे क्लिक करेंगे, ब्राउज़र ओपन करेंगे, पेस्ट करेंगे। आप लोग मेक श्योर करें कि आपका जो अपाचे मॉडल है वो सिंपली स्टार्ट होना चाहिए जंप के अंदर। लोकल होस्ट आप लोग इसको रिमूव करके ये आप लोग देखो सिंपली मेरे पास क्या प्रिंट होता है।
ये देख सकते हो। सबसे पहले मेरे पास excellent code with AJ थी, इसको मैंने टुकड़ों के अंदर डिवाइड कर दिया। बेसिकली एरे के अंदर मैंने सिंपली इसको कन्वर्ट कर दिया। कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि मैंने एरे के अंदर इसको कन्वर्ट कर दिया। 0 पे ई है सिंपली, और आप लोग देख ही सकते हो यार 0 पे ई है, एक्स है वो 1 पे CELLENT। इस तरीके से मेरे पास हुआ क्या। और एक चीज़ इसमें देखने लायक ये भी है कि जो स्पेस है ना, वो स्पेस भी यहाँ पे काउंट किया गया है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सिंपली स्पेसेस भी काउंट किए गए हैं। तो काफ़ी कूल है यार। अगर आपको सिंपली एक स्ट्रिंग को कन्वर्ट करना हो अगर आप लोग को एरे के अंदर, ठीक है, तो आप लोग सिंपली क्या पास करोगे, आप लोग यूज़ कर सकते हो डेफिनेटली इस str_split का आप लोग यूज़ कर सकते हो, एक्सप्लोड का, बट सिंपली एक्सप्लोड का यूज़ करोगे तो आपको सेपरेटर पास करना पड़ेगा। आप लोग जिसमें भी कंफर्टेबल हो वो सिंपली यूज़ कर सकते हो। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि यूज़ करना है, लेकिन आप लोग इसका भी यूज़ कर सकते हो। मैंने बताना था, मैंने बता दिया। अब यार बात की जाए इसी में लेंथ क्या, अगर मैं लेंथ यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ 5, सेव करता हूँ, मैं रिफ्रेश करता हूँ, अब आप लोग देखोगे ना ये 5 लेंथ तक इसको प्रोवाइड किया जाएगा। देखो excellent code with AJ, automatic इसने डिसीजन लिया और हमको एरे बना के दिया, और इसमें 5 इंडेक्स हैं। सिंपली 0 पे 1, 0 पे ये है, सिंपली 1 पे ये है, 2 पे, 3 पे एंड सिंपली 4 पे सिंपली आपका ये है। तो इस तरीके से आप लोग इसमें पास कर सकते हो। अच्छा, अगर मैं सिंपली 1 करता हूँ यहाँ पे तो क्या मिलता है, तो मुझे आप देखो कम्प्लीटली वो ही मिलेगा, ठीक है। अगर मैं सिंपली 2 करता हूँ तो मुझे यहाँ पे सिंपली क्या मिलेगा, इस तरीके से मुझे यहाँ पे सिंपली 2 ही मिलेगा। देख सकते हो 2 2 का सिंपली यहाँ पे ये चीज़ मिलेगी इस तरीके से। बट अगर जितना मेरा यहाँ पे स्ट्रिंग है, जितने मेरे वर्ड्स हैं उसको काउंट करके मैं अगर डाल दूँ, मान लो काउंट मैंने किया, मैं यहाँ पे सिंपली बात करता हूँ 4 की, तो मैं कंप्लीटली मुझे एक एरे के अंदर ये चीज़ मिलनी चाहिए। तो आप लोग देख सकते हो excellent code with AJ मुझे यहाँ पे सिंपली, होपफुली ये चीज़ क्लियर है। अगर मैं 6 करता हूँ तो इस तरीके से मुझे चीज़ें मिलेंगी। तो आप लोग यार इससे डिसीजन ले सकते हो कि आपको इस स्ट्रिंग को कितने लेंथ के हिसाब से आपको इसको डिवाइड करना है एरे के अंदर, ठीक है। तो वो आप लोग यहाँ पे सिंपली डिसीजन ले सकते हो। होप की चीज़ें क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं what is chunk split. Alright, ये chunk split क्या कहता है? ये chunk split भी स्ट्रिंग को अलग अलग टुकड़ों के अंदर तोड़ देता है। सिंपली इसका मतलब क्या है, एक डिवाइड कर देगा अलग अलग पीसेस के अंदर। तो कैसे करता है इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे करूँगा क्या, यहाँ पे लिखूँगा मैं कुछ भी, यहाँ पे कुछ भी लिख दूँ, कैरेक्टर कुछ भी यहाँ पे इस तरीके से मैं पास कर देता हूँ, txt equal to this is the cool day, इस तरीके से मैंने सिंपली यहाँ पे लिख दिया। ऑलराइट, और मैं सिंपली अगर एको करूँ txt को तो यहाँ पे डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं है कि this is the cool day print नहीं होगा। और इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे करूँगा क्या, इसी के साथ साथ मैं सिंपली इसमें ये करूँगा कि सिंपली आप लोग एक डॉलर रेस नाम से variable लें या फिर डायरेक्टली आप लोग एको कर दें। यहाँ पे आप लोग सिंपली पास कर सकते हैं, कोई नया एरे रिटर्न नहीं करता। सबसे बड़ी बात यही है, ये हमको कोई नया एरे रिटर्न नहीं करता है और हम लोग इसमें इस तरीके से पास कर सकते हैं।
सिंपली chunk_split, ठीक है, और हम लोग इसमें $txt पास कर सकते हैं इस तरीके से। तो यार इसका मतलब क्या हुआ फिर, अगर हम लोग इसकी बात करें किए जाए और यहाँ पे मैं सिंपली .br tag पास करूँ इस तरीके से, इनफैक्ट मुझे कोट्स के अंदर लिखना पड़ेगा ये चीज़, ठीक है। और राइट क्या हो रखा है, इसको मैं इस तरीके से हटा के यहाँ पे br tag पास कर देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, मुझे this is the cool day यहाँ पे मिल चुका है दोनों बार, क्योंकि यहाँ पे मैंने को किया। देखो फिर इसमें फ़र्क क्या है, इसमें अगर मैं ऐसा कर दूँ ना कि आप लोग दो लिख दें यहाँ पे सिंपली, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि TH दो बन जाएंगे, एक अलग सिंपली सेपरेट बन जाएंगे, IS simply separate बन जाएंगे, यहाँ पे ये स्पेस और ये I separate बन जाएंगे, ये S और ये स्पेस सेपरेट यहाँ पे बन जाएंगे, ये TS separate बन जाएंगे। इस तरीके से सिंपली दो दो को अलग अलग सिंपली एक सिंपली ये मान लो कि टुकड़ों के अंदर ये थोड़ा जाएगा। सिंपली इसको सेव करता हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको। तो आप लोगों को देखो TH H I S T H E इस तरीके से, ठीक है, कोल इस तरीके से मेरे पास ये चीज़ मिल रही है मुझे, मतलब अलग अलग सिंपली कैरेक्टर्स के अंदर हमने इसको डिवाइड कर दिया। ओके, अगर मैं सिंपली ऐसा करता हूँ और यहाँ पे मैं मान लो मैं इस तरीके से इसमें पास करता हूँ इस तरीके से, तो सिंपली होगा क्या, इसके बीच में वो सिंपली आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ क्या बोलना। तो मैं सिंपली इसको रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो इस तरीके से मैंने सिंपली स्ट्रिंग को इस तरीके से बना दिया। अगर ऐसी चीज़ें आपको करनी हो तो आप लोग यूज़ करते हैं सिंपली chunk_split का। और यार मैं बेसिकली इसको थ्योरेटिकल से ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल पे ज़्यादा बताता हूँ कि ये चीज़ आप लोग किस तरीके से कर सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आपको क्लियर हो गया होगा कि what is chunk and what is str split. So इसमें इससे ज़्यादा कुछ है नहीं बेसिकली। अगर इसके syntax की बात की जाए तो इसमें आप लोग देख सकते हो chunk_split के अंदर हम लोग सबसे पहले स्ट्रिंग लिखते हैं, जो हमको स्ट्रिंग के साथ डील करना है। हम लोग उसकी लेंथ लिखते हैं और हम लोग सिंपली इसमें सेपरेटर लगाते हैं कि क्या क्या सेपरेटर सिंपली ये हो सकता है आपका, और लेंथ आपकी ये हो सकती है, स्ट्रिंग आपकी ये हो सकती है। इस तरीके से आप लोग सिंपली इसमें पास कर सकते हैं। अब बात नहीं है दो की ही करो, आप लोग सिंपली यहाँ पे तीन भी कर सकते हो। अब आप तो सिंपली देखोगे तीन तीन का सिंपली यहाँ पे आ जाएगा इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है ना, इस तरीके से स्पेस को भी काउंट करेगा बेसिकली। तो ये है आपका सिंपली यहाँ पे chunk_split, होपफुली क्लियर है। और अब हम सेकंड वीडियो में कोई अलग function के बारे में बात कर रहे होंगे। सो गाइज इस वीडियो को इतना ही। I will see you next time. तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.